आज के The Hindu news and editorial analysis को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी और एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों के साथ यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ। इनफैक्ट आप में से काफ़ी सारे लोगों को इसके बारे में ऑलरेडी पता चल चुका होगा। पिछले तीन चार दिनों से ये न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा वायरल हो चुका है और बहुत सारे लोगों के साथ तो ऐसा हुआ होगा, उन्होंने यहाँ पर दो तीन बार इस थंबनेल को रीड किया होगा, देन वीडियो को ओपन किया है। ऐसे मेरे साथ हुआ था जब मैंने इस आर्टिकल को पढ़ा, विश्वास ही नहीं हुआ। इसके ऊपर और भी फिर बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश होते रहे, देन इसको मैंने अच्छे से गो थ्रू किया, देन उसके बाद पता चलता है कि हाँ बिल्कुल ये एक ऑथेंटिक न्यूज़ है। इनफैक्ट इस आर्टिकल को The Hindu newspaper ने भी कवर किया है। आप लोग यहाँ पर देख पाओगे एक Bengal Monitor Lizard है जिसके साथ महाराष्ट्र के अंदर एक गैंगरेप किया गया है चार लोगों के थ्रू, और वो चार लोग आपको यहाँ पर स्क्रीन पर नीचे दिख रहे होंगे इस थंबनेल के अंदर। पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये बिल्कुल भी फेक न्यूज़ नहीं है, क्योंकि यहाँ पर मुझे भी ऐसे ही लग रहा था यार कुछ कि यार फेक ही होगा, लेकिन उसके बाद जब इतने सारे आर्टिकल्स पब्लिश होते हैं देन उसके बाद और भी न्यूज़ आप देख पाओगे सारी कवर हो चुकी है। इनफैक्ट आप गूगल पर जाकर खुद एक बार सर्च कर सकते हो Bengal Monitor Lizard, इतना ही डालोगे तो यहाँ पर उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आपके सामने आ जाएगी। ये सारे आर्टिकल्स आप देख पा रहे होंगे, टाइम्स नाउ का, फ्री प्रेस का, देन टाइम्स ऑफ इंडिया ने इसको कवर किया है। Then in fact The Hindu ने इसको दो दिन पहले कवर कर लिया था, Bengal monitor lizard allegedly gang rape in Maharashtra. और ये जो बात है ये महाराष्ट्र के अंदर जो गोथाने विलेज है उसी के पास में सह्याद्री टाइगर रिजर्व है, उसी टाइगर रिजर्व के अंदर पूरा ये इंसिडेंट हुआ है। इनफैक्ट यहाँ पर जो सीसीटीवी फुटेज था उसके अंदर ये सारी चीज़ें पकड़ी गई हैं। साथ ही साथ क्या हुआ, इन लोगों ने जब ये हरकतें करी हैं तो वीडियोस को रिकॉर्ड किया और उन वीडियोस को भी यहाँ पर देखा गया है, और साथ ही साथ यहाँ पर आप कह सकते हो इन लोगों को अभी कस्टडी में रखा गया है। उसके बाद आप लोग देख पाओगे ये इसके ऊपर और भी बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश हुए। इनफैक्ट मैंने इतने सारे आर्टिकल लगाए ताकि आप लोग विश्वास कर सको कि हाँ वाकई यहाँ पर ये जो न्यूज़ है बिल्कुल ऑथेंटिक है। तो यहाँ पे पता चलता है कि किस प्रकार से यहाँ पर ये इन लोगों की मेंटेलिटी सेट हुई, वो ये होगी कि यहाँ पर ये हरकतें देखने को मिली हैं एक लिजर्ड के साथ में, जिसका नाम है Bengal Monitor Lizard. तो वो कहते हैं ना कि चाहे आप लोग कितने ही कानून कितने ही लॉ बना लो, लेकिन कहीं ना कहीं जो कमियाँ हैं वो इंसान के अंदर ही रह जाती हैं। अब उसके बाद मैं आप लोगों को Bengal Monitor Lizard के बारे में दो चार इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, इंपॉर्टेंट सी इन्फॉर्मेशन जिसके बारे में आप लोग ध्यान रखना। जैसे ये जो Bengal Monitor Lizard है या फिर कॉमन इंडिया मॉनिटर करके यहाँ पर इसको जाना जाता है, इसका साइंटिफिक नेम है वेरोनस बेंगोलेंसिस, और एक मतलब बड़े साइज़ का लिजर्ड देखने को मिलता है, कार्निवोरस लिजर्ड है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें कहाँ कहाँ पर देखने को मिलता है, तो ये आपको ईरान के अंदर, अफगानिस्तान, इंडिया, नेपाल, श्रीलंका, पाकिस्तान, बांग्लादेश और म्यांमार के अंदर ये पाया जाता है। लाइफस्टाइल की अगर हम लोग बात करें तो आपको ये देखने को मिलेगा क्लाइंब भी कर सकती है लिजर्ड, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर सिर्फ ज़मीन पे चलती हो, ये क्लाइंब करने के साथ साथ यहाँ पर स्विम भी कर सकती है। फिर उसके बाद आज के टाइम पर इस लिजर्ड को सबसे बड़ा खतरा भी किस चीज़ का है कि इसके स्किन का यूज़ किया जाता है, प्लस यहाँ पर इसका मीट को कंज्यूम किया जाता है, तो इसके लिए भी यहाँ पर इस लिजर्ड का काफ़ी ज़्यादा शिकार देखने को मिलता है। साथ ही साथ ये जो Bengal Monitor Lizard है, इसको यहाँ पर इसका जो फैट है ना उसको ट्रेडिशनल मेडिसिन के अंदर भी यूज़ किया जाता है, ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी। फिर उसके बाद कंजर्वेशन स्टेटस के अंदर बात करें तो आईयूसीएन रेड लिस्ट के अंदर लीस्ट कंसर्न कैटेगरी के अंदर आता है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर शेड्यूल वन के अंदर आपको ये लिजर्ड देखने को मिलेगा। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन अवेलेबल थी गूगल के ऊपर जो कि मैंने आपके साथ Bengal Monitor Lizard के बारे में शेयर करी है। देन उसके बाद स्टार्ट करेंगे अपने The Hindu Newspaper के डिस्कशन को। उससे पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक आपको मिल जाएगा। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आप लोगों को डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ और डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। साथ ही साथ एक और छोटी सी इन्फॉर्मेशन है आप सभी लोग के लिए, आपको पता होगा कि आज मॉर्निंग में करंट अफेयर का वीडियो नहीं आ पाया है। इनफैक्ट मैंने इसको रिकॉर्ड करके रखा हुआ है, मेरे पास वो वीडियो रखा हुआ है, बिल्कुल तैयार है, उसको मैं अपलोड नहीं कर पाया हूँ क्योंकि जो वीडियोस रिकॉर्ड होता है वो जीबी के अंदर पहुँच जाती है, उस, उसकी जो भी यहाँ पर आप कह सकते हो लेंथ होती है। और फिर उसके बाद क्या हुआ, वाईफाई का कनेक्शन नहीं आ पाया प्रॉपरली। इनफैक्ट अभी भी यहाँ पर वाईफाई के कनेक्शन के अंदर काफ़ी सारे इश्यूज़ आ रहे हैं। अभी फ़िलहाल ये जो रिकॉर्डिंग है मोबाइल से हो रही है, तो फिर इसको मैं पॉसिबली जो मोबाइल का डेटा होता है उससे अपलोड कर पाऊँगा, बट काफ़ी सारे इश्यूज़ देखने को मिले हैं जिसकी वजह से मैं ये करंट अफेयर का वीडियो नहीं अपलोड कर पाया था। लेकिन उसके लिए आप परेशान मत होना, ये जैसे इश्यूज़ रिजॉल्व होते हैं, इनफैक्ट यहाँ पर दोपहर तक रिजॉल्व होते हैं, तो आपको मैं दोपहर में वो वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा, अपलोड कर दूंगा। फिर उसके बाद हमारा जो कल वाला वीडियो है वो अपने टाइम पर आ जाएगा। तो आज मॉर्निंग वाला जो वीडियो है करंट अफेयर वाला वो दोपहर तक आ जाएगा, इसके बारे में कोई भी परेशान होने की ज़रूरत है नहीं। देन उसके बाद आगे बढ़ेंगे और पहले तो हम लोग अपने लेक्चर को स्टार्ट करेंगे हमेशा की तरह एक मैप के एक क्वेश्चन के साथ में। आज आप लोगों को मैप में जाकर देखना है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। जितने भी लोकेशन आप लोगों से पूछे जा रहे हैं डेली बेसिस पर, उसको ज़रूर मैप में देख लिया करो, क्योंकि ये सारे वो प्लेसेस हैं जो कि पिछले एक साल के अंदर लगातार चर्चा में रहे हैं। क्लियर हुआ? साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि यूपीएससी प्रीवियस ईयर 2012 के प्रीलिम्स में पूछा गया था।
डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन बोलता है which of the following parties were established by doctor B R Ambedkar. तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर के थ्रू कौन सी पार्टी को बनाया गया था? यहाँ पर आप देख पाओगे नीचे मेंशन किया गया है the peasant and the workers party of India, दूसरा नाम दिया गया है all India schedule caste federation, तीसरा नाम है द इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी। लेकिन अभी ऑप्शन नहीं आए, इसमें से यहाँ पर कोई एक भी हो सकता है, दो भी हो सकती हैं। तो नीचे ऑप्शन अवेलेबल हैं। ऑप्शन ए बोलता है one and two only, option B बोलता है two and three only, option C बोलता है वन एंड थ्री ओनली, या फिर ऑप्शन डी तीनों की तीनों पार्टी एस्टेब्लिश करी गई थी डॉक्टर बी आर अंबेडकर के थ्रू। तो इसका सही आंसर आप सभी लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसा मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आप लोगों को टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी जाकर इसको चेकआउट कर सकते हो। अदरवाइज़ मैं आप लोगों को यहाँ पर लास्ट में, वीडियो के लास्ट में इसके आंसर को सही से डिस्कस करूँगा, तो वहाँ से भी आप लोग इसको एक बार कवर कर सकते हो। तो स्टार्ट करेंगे डिस्कशन को। पहले तो पेज नंबर वन पर कोई भी ऐसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है जो कि हम लोग एग्जाम से रिलेट कर सके। यहाँ पर श्रीलंका की न्यूज़ है, वो आपको पता होगा। इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहे हैं, इसको लेकर एक आर्टिकल आगे है, उसको वहीं से हम लोग यहाँ पर कवर कर लेंगे। ओके, तो डायरेक्टली चलते हैं इंपॉर्टेंट आर्टिकल के ऊपर। तो सबसे पहले यहाँ पर एक छोटी सी न्यूज़ निकल कर आती है, ये वाली, जहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर पीएम मोदी जी का स्टेटमेंट निकल कर आता है कि हाँ, India को बहुत सारे डॉक्टर्स मिलने वाले हैं आने वाले 10 सालों के अंदर। बहुत सारे रिकॉर्ड ऑफ नंबर्स यहाँ पर डॉक्टर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। ऐसा क्या हुआ है? तो प्राइम मिनिस्टर पीएम मोदी ने यहाँ पर फ्राइडे में बोला कि जो हमारी कंट्री है, हमारा देश है, इसके अंदर नंबर ऑफ डॉक्टर्स होंगे आने वाले 10 सालों के अंदर में, क्योंकि यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट एक पॉलिसी लेकर आ रही है और वो पॉलिसी क्या है कि हम लोग हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक मेडिकल कॉलेज को एस्टेब्लिश करेंगे। तो हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक मेडिकल कॉलेज होगा, यानी कि मेडिकल पढ़ाई के ऊपर पूरी तरह से हम लोग फोकस करने वाले हैं। ये सारी बातें पीएम मोदी के थ्रू बोली गई हैं जब ये इनॉग्रेशन कर रहे थे, उद्घाटन कर रहे थे एक सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल का कच्छ यानी गुजरात के अंदर में। ये इन्फॉर्मेशन दी गई। साथ ही साथ क्या होगा, देखो अभी फ़िलहाल यहाँ पर मेडिकल कॉलेजेस के ऊपर फोकस कर रहे हैं। साथ ही साथ इन्होंने बोला कि अभी काफ़ी सारी चीज़ें इंप्रूव हुई हैं पहले के कंपैरिजन में। अगर हम लोग 20 साल पहले देखें तो इनफैक्ट गुजरात के अंदर 9 मेडिकल कॉलेजेस हुआ करते थे और अप्रॉक्स यहाँ पर 1100 एम बी बी एस सीट्स हुआ करती थी बस। आज के टाइम पर ये चीज़ें काफ़ी हद तक बदल चुकी हैं और यही हमारा टारगेट है कि हम लोग आने वाले टाइम पर भी चीज़ों को और ज़्यादा बदल दें और यहाँ पर डॉक्टर्स की जो एक तरीके से काउंटिंग है वो हम लोग अपने कंट्री के अंदर और ज़्यादा बढ़ा दें। क्लियर हुआ? तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, यहाँ पर कोई ऐसा, आ, ऐसा इन्फॉर्मेशन नहीं है जो कि आप लोग याद रख सको, ठीक है, या फिर एग्जामिनेशन में कोई पर्टिकुलरली पूछा जाए, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है जिसको आप लोग याद रख सकते हो, क्योंकि आपको पता होगा हर एक आर्टिकल के साथ हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को कुछ अलग से यहाँ पर बियॉन्ड द आर्टिकल भी कवर करते हैं।
तो यहाँ पे आप देख पाओगे India के हेल्थ केयर सेक्टर के बारे में हम लोग रिलेट कर पाएंगे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ये आर्टिकल ही हमारे हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो मैं आपको India के हेल्थ केयर सेक्टर के बारे में चीज़ें बताता हूँ कि आखिरकार कैसे परफॉर्म करती है। पिछले पाँच सालों के अंदर India का जो हेल्थ केयर सेक्टर है वो काफ़ी तेज़ी से ग्रो हो रहा था, लेकिन कोविड नाइन्टीन के वजह से यहाँ पर आप देख पाओगे हेल्थ केयर सेक्टर काफ़ी तेज़ी से डाउन आया, काफ़ी सारे चैलेंजेस हम लोगों ने फेस किए हैं और उसके बाद ही हम लोग को यहाँ पर इंप्रूवमेंट की काफ़ी हद तक आवश्यकता होगी। अब ये वाला जो डेटा है ना, ये दो पॉइंट है, ये इंपॉर्टेंट है, अपने पास इसको नोट डाउन करके रख सकते हो, कहीं पर भी यूज़ कर सकते हो। आज के टाइम पर जो कंबाइन टोटल गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर है, कंबाइन मतलब यहाँ पर चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट है, मतलब हमारी केंद्र सरकार हो, राज्य सरकार हो, दोनों मिलकर हमारे हेल्थ केयर के ऊपर कितना पैसा खर्च रहे हैं, तो लगभग यहाँ पर आप कह सकते हो हमारे जीडीपी का 1.29% यहाँ पर एक्सपेंडिचर हो रहा है। तो हमारे जीडीपी का 1.29% खर्चा जा रहा है हमारे हेल्थ सेक्टर के ऊपर, तो ये काफ़ी ज़्यादा कम है, इसको एनहेंस करने की पूरी पूरी यहाँ पर आवश्यकता देखने को मिलेगी। इनफैक्ट जब हम लोग बात करते हैं ब्रिक्स कंट्रीज़ की, आपको पता होगा ब्रिक्स के बारे में, है ना। ब्रिक्स यहाँ पर पांच कंट्रीज़ का ग्रुप है जिसमें ब्राज़ील, रशिया, India, चाइना और साउथ अफ्रीका है। अगर हम लोग इन पांचों कंट्रीज़ के कंपैरिजन में देखें तो India यहाँ पर अपने जीडीपी के रिगार्डिंग सबसे कम पैसा खर्च कर रहा है हेल्थ केयर के ऊपर। सबसे पहली चीज़ आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, जो ब्राज़ील है वो अपने जीडीपी का 9.2% यहाँ पर खर्च करता है अपने हेल्थ केयर के ऊपर। साउथ अफ्रीका 8.1, रशिया 5.3, चाइना 5% और India यहाँ पर सबसे कम लगभग 1.29% ये आप लोग देख पाओगे। तो ये डेटा इसलिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। हालांकि सरकार के काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स हैं जो कि लॉन्च करे गए हैं, जैसे आयुष्मान भारत हो गया, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना हो गया, जो कि लगातार काम कर रहे हैं, बट अभी भी यहाँ पर जो हेल्थ केयर के ऊपर फोकस है वो काफ़ी हद तक कम आपको देखने को मिलेगा। क्लियर हुआ? तो ये इन्फॉर्मेशन आप अपने पास ज़रूर रखना। आगे चलते हैं अगले आर्टिकल पर, लेकिन उससे पहले एक और चीज़ आपको बता दूं, आपके लिए डेली बेसिस पर एक मेंस का क्वेश्चन भी आपको दिया जाता है जिसका आंसर आप लोग लिखकर डेली बेसिस पर एक ग्रुप में सबमिट करते हो, तो वो आंसर आज आप लोग को मिल जाएगा। कल मैं दे नहीं पाया था, कल वीडियो काफ़ी लेट हो चुका था कुछ टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से, तो वो वीडियो आज सॉरी आज आंसर मिलेगा, तो उसका आंसर आपको लिखना है। Then उसके बाद यहाँ पे प्रॉपर वो जो आंसर है अपना पोस्ट करना है उस ग्रुप के अंदर, कैसे करना है वो सारी बातें मैं आप लोग को आगे बता दूंगा। उसके बाद यहाँ पर अगला आर्टिकल आप देख पाओगे, नीचे इसके काफ़ी सारे आर्टिकल्स प्रेजेंट तो हैं लेकिन ये हमारे काम के नहीं है, ये बिल्कुल यहाँ पर बेकार हैं, आप लोग यहाँ पर इसको बिल्कुल भी मत पढ़ना, ठीक है। एक आर्टिकल ये देखने को मिलेगा, इस आर्टिकल को सिंपली आप लोग GS paper three defence and security के पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेट कर सकते हो, साथ ही साथ जीएस पेपर टू इंटरनेशनल रिलेशन से भी रिलेट कर सकते हो। यहाँ पे क्या बात की गई है, देखो India को अपना S four hundred training equipment मिल रहा है। अभी आपको पता होगा हम लोगों ने जो एस फोर हंड्रेड सिस्टम है ये हमने परचेज किया है किससे, रशिया से, है ना। हालांकि यहाँ पर काटसा सैंक्शंस के काफ़ी सारे डर बैठे हुए हैं, लेकिन उसके बाद भी हमने इसको परचेज किया है। अभी बोला गया एक यूनिट तो इसका आ गया था, अभी हम लोग थोड़ा सा और ज़्यादा जो इसका अगला स्टेप है, अभी बहुत सारे और भी ये डिफेंस सिस्टम्स हमारे पास आने थे, जैसा आप लोगों को ही दिख रहा है ना, यही एस फोर हंड्रेड सिस्टम है जिसको रशिया से हमने परचेज़ किया है। अभी ये आने हैं India के अंदर, लेकिन आने में काफ़ी प्रॉब्लम्स हो रही हैं क्योंकि आपको पता है रशिया यूक्रेन के बीच में वॉर है, ठीक है, जिसकी वजह से ये सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तो यही बताया गया कि भाई यहाँ पर एक डिले देखने को मिल रहा है इन ये जो एस फोर हंड्रेड का सेकंड यूनिट है इसके डिलीवरी के अंदर। तो यहाँ पर फर्स्ट यूनिट तो हमने दिसंबर 2021 के अंदर लिया था, बट इसका जो ये सेकंड रेजिमेंट है एस फोर हंड्रेड का, ये इसके अंदर काफ़ी हद तक देरी देखने को मिल रही है रशिया यूक्रेन के वॉर की वजह से। ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पर ऑफिशियली कन्फर्म कर दी गई है। साथ ही साथ यहाँ पे बताया गया कुछ ट्रेनिंग इक्विपमेंट्स है, सिमुलेटर्स है जो कि ऑलरेडी भारत के अंदर आ चुके हैं रिगार्डिंग एस फोर हंड्रेड, ठीक है। और ये भी यहाँ पर India के ऑफिशियल्स ने इस इन्फॉर्मेशन को कंफर्म कर दिया है। मतलब कुछ आइटम्स हमारे पास हैं और हम लोग यहाँ पर अभी अगले डिलीवरी का इंतज़ार कर रहे हैं। जब ये सिचुएशन संभलती है, वॉर वाली सिचुएशन सही होती है, उसके बाद हमारे पास ये नेक्स्ट डिलीवरी होने वाली है। क्लियर हुआ। फिर उसके बाद यहाँ पर और क्या बताया गया, अगर हम लोग बात करें पिछले साल के आखिरी महीने की, मतलब दिसंबर की, तो India के पास में यहाँ पे डिलीवरी होती है अपने पहले एस फोर हंड्रेड रेजिमेंट की, तो पहला यूनिट हमारे पास आ चुका था। इनफैक्ट हमने रशिया से ये डील करी थी, ये हम लोग S four hundred system purchase करने की डील कब करी थी, 2018 अक्टूबर में करी थी, 5.43 बिलियन डॉलर्स की, जिसमें से पाँच जो यहाँ पर एस फोर हंड्रेड सिस्टम है ये हम लोग पिछले दिसंबर में परचेस कर चुके हैं। फर्स्ट यूनिट आ चुका है और इस फर्स्ट यूनिट को हम लोग तैनात कर चुके हैं पंजाब के अंदर में, और ये सारी चीज़ें भी यहाँ पर ऑफिशियली कंफर्म हो चुकी हैं। अब यहाँ पर क्या है, हम लोग सेकंड यूनिट का इंतज़ार कर रहे हैं, जब सिचुएशन सुधरेगा तब हमारे पास सेकंड यूनिट आएगा। इनफैक्ट यहाँ पर यह भी मेंशन किया गया, इतना सब कुछ हम लोगों ने कर लिया, हालांकि यहाँ पर यूएस का एक सबसे बड़ा थ्रेट था काटसा का। आपको ये बात भी पता होगी, यूएस यहाँ पर अपना एक सैंक्शन मेंटेन करके चलता है जिसका नाम है काटसा। इसकी फुल फॉर्म है countering America's adversaries through sanctions act. इसका मतलब क्या है, यूएस ने यहाँ पर क्या रखा है कि जैसे रशिया हो गया, नॉर्थ कोरिया हो गया और ईरान हो गया, ठीक है, इन तीनों देश से अगर कोई व्यापार करता है या फिर ऐसे डिफेंस इक्विपमेंट्स को परचेस करता है, कोई भी देश अगर यहाँ पर इनसे डिफेंस इक्विपमेंट्स को परचेस करता है तो यूएसए क्या करेगा, उस देश के ऊपर जिसने परचेस किया है ये सैंक्शन लगाएगा। तो यहाँ पर अगेन भारत ने भी यहाँ पर S four hundred system purchase किया है, तो बहुत बड़ा डर था कि यहाँ काटसा के सैंक्शंस लगाए जाएंगे, तो आप लोग यहाँ पर देख पाओगे। फिलहाल ऐसा अभी कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि आपको पता होगा रिसेंटली India यूएस के बीच में टू प्लस टू का डिस्कशन हुआ था, मैंने इसके बारे में आपको पढ़ाया भी है, जहाँ पर उन्होंने मना कर रखा है कि यहाँ पर कोई भी ऐसे काटसा के सैंक्शंस नहीं लगाने वाले हैं। फिर उसके बाद आज के टाइम पर देखो सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है ना कि रशिया के ऊपर ऑलरेडी काफ़ी सारे सैंक्शंस लग चुके हैं और रशिया के साथ में जो भी यहाँ पर व्यापार है वो ऑब्वियस सी बात है अब डॉलर में नहीं हो पा रहा है। तो हम लोग यानी कि India और रशिया दोनों मिलकर यहाँ पर काम कर चुके हैं कि हम लोग जो पेमेंट्स वगैरह हैं वो रुपी और रूबल में करेंगे, ठीक है। इंडियन करेंसी और रशियन करेंसी में वो किए जाएगा जो भी पेमेंट होगा। अब यहाँ पर डॉलर का कोई रोल होने वाला नहीं है, ये आप लोग देख पाओगे। क्लियर हुआ? तो ये इन्फॉर्मेशन दी गई है। अब साथ ही साथ एक और चीज़ आपके दिमाग में आएगी कि हम लोग S four hundred system purchase क्यों कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली बात है अपने डिफेंस सिस्टम को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए, क्योंकि हमारे कुछ नेबरिंग कंट्रीज है जो कि हमारे लिए काफ़ी बड़ा थ्रेट बने हुए बैठी हैं, जैसे कि पाकिस्तान हो गया, चाइना हो गया, ये हमारे लिए सबसे बड़े कंसर्न है। तो इनके लिए हम लोगों को भी रिक्वायरमेंट है कि हम लोग अपने डिफेंस सिस्टम को और ज़्यादा मजबूत करें।
क्लियर हुआ? ये कहानी हो गई हमारे इस पूरे आर्टिकल की। पूरे आर्टिकल को हमने निचोड़ लिया है, बट इसके बाद भी यहाँ पर कुछ और इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है जो कि इंडिया और रशिया के डिफेंस रिलेशंस हैं, जो कि आपको पता ही होने चाहिए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है। ठीक है, नहीं पता है तो इसको नोट डाउन कर लेना। कोई भी स्टैटिक बुक उठाओगे रिलेशंस की तो वहाँ पर आपको डिफेंस कॉपरेशन के अंदर आपको ये सारे पॉइंट्स देखने को मिलेंगे जो कि मैं आप लोगों को अभी बताने वाला हूँ। क्लियर हुआ? अब डिफेंस रिलेशंस के बारे में बात करें तो इंडिया रशिया के बीच में एक सबसे इंपॉर्टेंट पिलर यही चीज़ है। दोनों की दोस्ती के बीच में डिफेंस वाला जो ये पॉइंट है ना, ये सबसे ज़्यादा मजबूत पॉइंट देखने को मिलेगा, क्योंकि भारत बहुत सारे इक्विपमेंट्स रशिया से परचेज करता है। इनफैक्ट करंट टाइम है, आज के टाइम पर अगर हम लोग बात करें तो हमारी नेवी हो गई, एयरफोर्स हो गया, आर्मी हो गया, इन इन सभी यहाँ पर फोर्सेस के अंदर आप देख पाओगे ज़्यादातर जो भी हम लोग अपने डिफेंस इक्विपमेंट्स यूज़ कर रहे हैं वो सब यहाँ पर रशियन ओरिजिन है। वो इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो होता क्या है यहाँ पर, पहली चीज़ तो देखो आज के टाइम पर रिलेशंस काफ़ी इंप्रूव हैं, काफ़ी अच्छे रिलेशंस आपको भारत रशिया के बीच में देखने को मिलेंगे। दोनों के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं वो हर साल यहाँ पर मिलते हैं। देखिए हर साल यहाँ पर डिस्कशन वगैरह चलता है, ये यहाँ पर बताया गया। अब यहाँ पे देखो एक समय आया था कि इंडिया और रशिया के जो रिलेशन है, खासकर ये इकोनॉमिक रिलेशंस, वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गए थे। लेकिन उसके बाद में जब यहाँ पर 2011 से लेकर 13 के बाद यहाँ पे जो ग्रोथ पकड़ी है वो ग्रोथ यहाँ पर कुछ अल्टीमेट ग्रोथ रही है। अगर हम करंट सिनेरियो में बात करें, ठीक है, मैंने आपको बताया स्टार्टिंग में थोड़े रिलेशंस कमज़ोर थे, बट 2013 से लेकर 14 के बीच में यहाँ पर क्या हुआ, चीज़ें सही हुई और हमने यहाँ पर एक S four hundred Triumph air defence missile system की डील कर ली है। किसके साथ में? रशिया के साथ में। तो हमने यहाँ पर ये डील कर तो ली थी, हालांकि हमें डर था कि हाँ काटसा के सेंक्शंस लग जाएंगे यूएसए के, उसके बाद भी ये डील करी गई। तो इसके बाद से रिलेशन और मजबूत होने होने शुरू हो गए। अगर हम लोग बात करें तो इंडिया को बहुत सारे कंट्रीज़ जो हैं वेपन्स बेचते हैं, तो भारत बहुत सारे देशों से इन हथियारों को खरीदता है, ये आपको पता होगा, जिसमें से इसराइल है, यूएस है, फ्रांस है। फ्रांस के बाद यहाँ पर आप देख पाओगे रशिया भी है। तो रशिया भी एक मेजर सप्लायर है जो जिससे हम लोग काफ़ी सारे हथियार को परचेज करते हैं। इंडिया ने और भी बहुत सारी यहाँ पर डील्स को अप्रूव कर रखा है, जैसे मिग 29 हो गया, सू थर्टी एम के आई फाइटर एयरक्राफ्ट हो गया। तो रशिया से हम लोग ये सब चीज़ें भी परचेज कर रहे हैं। ये जो डील हुई थी ये हुई थी two point five, two point four billion U S dollars की। उसके साथ साथ दोनों कंट्रीज़ ने मिलकर अभी यहाँ पर क्या किया है, एक सक्सेसफुली एक और डील करी है, वो है A K two zero three rifles की। A K two zero three rifle का कॉन्ट्रैक्ट हुआ, साथ ही साथ यहाँ पर दो सौ K A double two sixty utility helicopters की भी यहाँ पर डील हो चुकी है। इनफैक्ट ये क्वेश्चन अभी यहाँ पर रिसेंटली जो एग्जामिनेशन हुआ है उसमें भी पूछा गया था कि A K two zero three rifle की डील कौन कौन से देशों के बीच में हुई हुई है। क्लियर हुआ। फिर उसके बाद यहाँ पर एक पेपर पब्लिश होता है स्टिमसन सेंटर के थ्रू, और वो पेपर यहाँ पर बताता यह है कि आज के टाइम पर अगर जो हम लोग देखें 86% जो भी इक्विपमेंट्स हैं, वेपन्स हैं, जो भी प्लेटफॉर्म्स हैं करेंटली India के मिलिट्री सर्विसेज के अंदर, वो सब रशियन ओरिजिन है। मतलब छियासी प्रतिशत तक जो भी हम लोग डिफेंस इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हैं वो यहाँ पर रशियन ओरिजिन है। रशिया से कहीं ना कहीं यहाँ पर परचेज किया गया, रशिया का उसके अंदर कहीं ना कहीं एक इन्वॉल्वमेंट है। अब उसके बाद आप देख पाओगे सिचुएशन कैसे शुरू होती है कि हम लोग धीरे धीरे सामान को परचेज करते हैं, लेकिन आज के टाइम पर रिलेशन इतने मजबूत हो चुके हैं कि साथ में मिलकर कंट्रीज़ जॉइंट प्रोडक्शन कर रही हैं, साथ में मिलकर यहाँ पर अपने हथियार को डेवलप कर रही हैं, साथ में मिलकर रिसर्च, डिज़ाइन, डेवलपमेंट, प्रोडक्शन वगैरह चल रहा है। सबसे बड़ा एग्जाम्पल आप ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल का ले सकते हो। ब्रह्मोस मिसाइल को ही यहाँ पर इनफैक्ट रशिया और India दोनों ने मिलकर यहाँ पर इसको बनाया है। अब ब्रह्मोस का नाम आपको पता रिवर्स के ऊपर पड़ा हुआ है, India की ब्रह्मपुत्रा रिवर और रशिया की मॉस्कवा रिवर। क्लियर हुआ। देन उसके बाद अब डिफेंस रिलेशन की जब भी चर्चा होती है किसी भी देश के बीच में, तो आपको ध्यान रखना है उनके जो अभ्यास हैं वो ज़रूर पढ़ लेना है, वो इंपॉर्टेंट है। डायरेक्टली क्वेश्चन बनते हैं वन डे एग्जामिनेशन में भी, साथ ही साथ प्रीलिम्स में भी यहाँ पर पूछ लिया जाता है। अगर हम लोग बात करें India रशिया के बीच में कौन कौन से जॉइंट एक्सरसाइज यानी अभ्यास देखने को मिलता है, तो यहाँ पे आप देख पाओगे India रशिया के बीच में एक ट्राई सर्विस एक्सरसाइज होती है जिसका नाम है एक्सरसाइज इंदिरा। देन उसके साथ साथ यहाँ पे आप देख पाओगे रशिया का जो मिलिट्री इक्विपमेंट्स है वो यहाँ पर India के अंदर काफ़ी सारी जगह पर है। इनफैक्ट यहाँ पर मेंशन किया गया हमारी जो नेवी है, हमारी नेवी के पास अभी इकलौता एयरक्राफ्ट कैरियर है जिसका नाम है I N S Vikramaditya, ठीक है। एक I N S Vikrant भी है जो कि प्रॉपर यहाँ पर अभी मतलब सब कुछ तैयार है, फिलहाल अभी भी यहाँ पर थोड़ा बहुत उसके ऊपर टेस्टिंग चल रही है। बट हमारी नेवी के पास इकलौता एयरक्राफ्ट कैरियर जो एक विशाल सा यहाँ पर जहाज़ होता है जो कि एयरक्राफ्ट को कैरी करता है, ठीक है, उसको हम लोग एयरक्राफ्ट कैरियर बोलते हैं, तो इसका नाम है I N S Vikramaditya. तो इनफैक्ट यहाँ पर आप देख पाओगे ये भी रशियन ओरिजिन का है। क्लियर हुआ। उसके बाद हमारे पास एक सबमरीन है, nuclear attack submarine. Nuclear attack submarine बहुत ही कम कंट्रीज़ के पास देखने को मिलती हैं, लेकिन India के पास जो है न्यूक्लियर अटैक सबमरीन चक्रा, ये भी यहाँ पर आप लोग देख पाओगे रशियन ओरिजिन है। अब बात करें हमारी आर्मी की, तो आर्मी के पास टी नाइन्टी और T seventy two main battle tanks आपको देखने को मिल जाते हैं, ये भी यहाँ पर रशिया से लिए गए हैं। फिर एयरफोर्स की बात करें तो एयरफोर्स के पास सू थर्टी एम के आई एयरक्राफ्ट आपको देखने को मिल जाएगा, फाइटर एयरक्राफ्ट, तो ये भी यहाँ पर रशिया से लिया गया है। तो ये यहाँ पर आप देख पाओगे आखिरकार रशिया का क्या इंपॉर्टेंस देखने को मिलता है। और अब फाइनली यहाँ पर एस फोर हंड्रेड सिस्टम भी यहाँ पर आप कह सकते हो खरीद रहे हैं हम लोग, खरीद ऑलरेडी चुके हैं, ये यहाँ पे हम लोग सेकेंड यूनिट का वेट कर रहे हैं। क्लियर हुआ। आगे चलते हैं आर्टिकल पर, लेकिन आगे चलने से पहले अभी तक आपने वीडियो पर जो लाइक का बटन है वो नहीं दबाया तो फटाफट दबा देना, आपको मैं सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर कवर करवाता रहता हूँ। तो इसमें कोई आप पे यार चार्ज वगैरह नहीं जा रहा है, आप लोग ऐसे सपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। लगभग यहाँ पर एक मतलब डिमांड रहती है वो मेरी ये रहती है कि आप लोग यहाँ पर इस वीडियो पर फाइव थाउजेंड लाइक्स पहुँचा दिया करो, तो काफ़ी हद तक यहाँ पर एक सपोर्ट मिल जाता है। तो इनफैक्ट आई होप आप लोग भी यहाँ पर आज के इस वीडियो पर फाइव थाउजेंड प्लस पहुँचाने वाले हो।
अगले आर्टिकल पर चलते हैं। ना उसके बाद आती है एक और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़, बात की गई है। अब देखो इजिप्ट नाम आपने सुना होगा, पिछले कुछ दिनों में चर्चा में था, मैंने बहुत ज़्यादा जोर दिया था इजिप्ट के ऊपर, है ना। वो क्या था, जब मैंने एक आर्टिकल आपको पढ़ाया था कि भाई रशिया यूक्रेन के वॉर में भारत को क्या फ़ायदा हो सकता है, तो भारत के पास अपॉर्चुनिटी है कि हम लोग अपने व्यापार को दूसरी कंट्रीज़ के साथ में बढ़ा सकते हैं, जैसे इजिप्ट हो गया प्लस और भी दूसरी दूसरी कंट्रीज़ हैं, इनके साथ बढ़ा सकते हैं। कैसे? तो हम लोग इनको वीट एक्सपोर्ट कर सकते हैं, गेहूँ बेच सकते हैं। तो अभी यही फोकस किया जा रहा था, क्योंकि आज के टाइम पर बात करें रशिया और यूक्रेन दोनों यहाँ पर बहुत सारा गेहूँ प्रोड्यूस करते थे और बहुत सारा गेहूँ यहाँ पर एक्सपोर्ट भी करते थे, बट अभी इस करंट क्राइसिस की वजह से ना ही यहाँ पर प्रोडक्शन हो पा रहा है, ना ही यहाँ पर एक्सपोर्ट हो पा रहा है। तो इसकी वजह से जो अलग-अलग कंट्रीज़ यहाँ पर परचेज कर रही थी रशिया यूक्रेन से गेहूँ को, वो अब यहाँ पर परचेज नहीं कर पा रही हैं। तो भारत के पास यही मौका था, अपॉर्चुनिटी थी कि हम इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करें और इन कंट्रीज़ को हम गेहूँ भेजें और इनसे पैसा कमाएं, जो कि अब यहाँ पर ये हुआ है। तो इजिप्ट ने यहाँ पर आप कह सकते हो कह दिया है इजिप्ट रेडी है, ये भारत से गेहूं को इम्पोर्ट करेगा। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं, दुनिया में ध्यान से सुनना, पूरे दुनिया में एक ऐसी कंट्री जो कि सबसे ज़्यादा गेहूं को इम्पोर्ट करती है वो है इजिप्ट। तो इजिप्ट यहाँ पर सबसे ज़्यादा गेहूं को इंपोर्ट करता है पूरे दुनिया के अंदर। तो अब हम लोग यहाँ पर इजिप्ट को गेहूं भेजने वाले हैं, इससे यहाँ पर भारत को डेफिनेटली काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। अब होता क्या है, देखो हम लोग भी बहुत सारे प्रोडक्शन करते हैं गेहूं का, लेकिन हमारी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, हम लोग कंज्यूम भी करते हैं तो कंजम्पशन भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। लेकिन अब की बार का मानसून सीज़न भी काफ़ी अच्छा होने वाला है, जैसा हम लोग कल पढ़ चुके हैं, परसों पढ़ चुके हैं इसके बारे में, तो फिर अब की बार यहाँ पर ग्रोथ भी आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो इजिप्ट यहाँ पर one of the world's biggest importer है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो अब यहाँ पर ये इंपोर्ट करेगा इस ग्रेन को। पहले तो ये रशिया यूक्रेन से परचेस कर रहा था, बट अब इन क्राइसिस की वजह से अब India से ये परचेस करेगा, ये यहाँ पर हमारे पास इन्फॉर्मेशन आ जाती है। अब इसी इन्फॉर्मेशन को आगे बहुत ज़्यादा घुमा दिया गया है, वो हमारे काम का नहीं है। डायरेक्टली एक और फैक्चुअल डेटा के ऊपर लेकर चलता हूँ जो कि ज़बरदस्त है। अगर हम लोग देखें साल 2021 के अंदर इजिप्ट ने लगभग 6.1 मिलियन टन्स ऑफ वीट को इम्पोर्ट किया था, ठीक है, जहां पर भारत ने कोई भी ऐसा वीट यहां पर इजिप्ट को नहीं दिया, लेकिन आप देख पाओगे फिर भी इतना वीट यहाँ पर इंपोर्ट किया इजिप्ट ने। फिर उसके बाद बताया मोर देन 80 परसेंट, अस्सी प्रतिशत से भी ज़्यादा जो इजिप्ट का वीट इंपोर्ट था साल 2021 के अंदर वो यहाँ पे रशिया यूक्रेन से आया था। तो आप कह सकते हो मतलब 80 प्रतिशत से ज़्यादा रशिया यूक्रेन यहाँ पर गेहूँ भेज रहे थे। तो अब भारत के पास एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि हम लोग बहुत सारा गेहूँ यहाँ पर भेज सकते हैं और इनसे भी पैसा जनरेट कर सकते हैं, अपने व्यापार को यहाँ पर इन कंट्री से इंक्रीज़ कर सकते हैं। क्लियर हुआ? वो यहाँ पर कहीं ना कहीं हमारी इकॉनमी के अंदर कंट्रीब्यूट होता हुआ नजर आएगा।
प्लस अब हमारा फोकस ये है कि हम लोग वीट एक्सपोर्ट को न केवल इजिप्ट तक और भी कंट्रीज़ तक पहुंचाएं, क्योंकि रशिया, यूक्रेन, इजिप्ट के साथ साथ और भी दूसरे दूसरे देशों को ये वीट बेच रहे थे। तो अगर हम लोग बात करें तो अब वीट एक्सपोर्ट की अगर हम लोग देखें तो अब जो डिमांड है बहुत सारी कंट्रीज़ की साइड से निकल कर आएगी। हम लोग बहुत सारी कंट्रीज़ तक पहुंचाएंगे भी, जैसे Bangladesh, UAE, Qatar, Sri Lanka, Oman, Malaysia. India यहाँ पर अपने पूरे एफर्ट्स लगा रहा है कि हम लोग अपने वीट एक्सपोर्ट को यमन, अफगानिस्तान और इंडोनेशिया तक भी कर पाएँ, यहाँ तक भी हम लोग अपने वीट के एक्सपोर्ट को पहुँचा पाएँ। और आपको याद होगा ये आर्टिकल हमने आज से कई दिन पहले, लगभग एक महीने पहले पढ़ा था कि भारत के पास अपॉर्चुनिटी कि हम लोग वीट एक्सपोर्ट कर सकते हैं, है ना। ये क्लियर हो गया। बाकी मैं आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ जो कि इंपॉर्टेंट है। अगर हम लोग वीट के मामले में देखें तो वीट एक्सपोर्ट के मामले में दुनिया भर में टॉप कंट्रीज़ आपको रशिया और यूक्रेन दोनों देखने को मिलेंगी। रशिया वर्ल्ड का लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है वीट का, ये आपको ध्यान रखना है। दुनिया भर का जितना भी एक्सपोर्ट होता है वीट का, उसका 18% पूरा का पूरा रशिया होल्ड करता है, उससे भी ज़्यादा। क्लियर हुआ। फिर उसके बाद 2019 के अंदर रशिया यूक्रेन दोनों ने मिलकर साथ में आप कह सकते हो दुनिया भर का जितना भी वीट का एक्सपोर्ट हुआ है उसका 25.4% एक्सपोर्ट दोनों कंट्रीज़ ने मिलकर किया है। तो दोनों कंट्रीज़ काफ़ी बड़ा तबका होल्ड करके रखती हैं वीट के मामले में। अगर हम लोग बात करें टॉप फाइव कंट्रीज़ की जो कि आप कह सकते हो कि सबसे ज़्यादा वीट का प्रोड्यूस करती हैं, वीट का सबसे ज़्यादा मामला यहाँ पर एक्सपोर्ट वगैरह करती हैं, तो उसमें रशिया भी है, टॉप पर है। रशिया के बाद US, then Canada, then France, then Ukraine. उसके बाद टॉप इंपोर्टर के बारे में बात करें तो इजिप्ट एक टॉप इंपोर्टर है, आपको पता ही है। इजिप्ट के बाद आपको टर्की भी देखने को मिलेगा जो कि सबसे ज़्यादा गेहूं को इम्पोर्ट करता है। अब देखो भारत का जो नाम है, भारत का भी नाम सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर के अंदर है। हम लोग भी दुनिया का सबसे ज़्यादा बढ़िया प्रोडक्शन करते हैं, लेकिन बात यह है ना कि हम लोग कंज्यूमशन, जो कंजम्पशन है वो भी यहाँ पर कर लेते हैं। तो अभी फ़िलहाल हम लोग फोकस करने वाले हैं इस एक्सपोर्ट के ऊपर भी। क्लियर हुआ। बाकी कुछ और इन्फॉर्मेशन है जो कि आप लोग को पता होनी चाहिए, वो वीट के बारे में कुछ यहाँ पर जान लो, वीट क्रॉप के बारे में, क्योंकि डायरेक्टली क्रॉप्स को लेकर क्वेश्चन बन जाते हैं जीएस पेपर वन के अंदर में। तो वीट जो है, हमारा गेहूँ जो है, इसको उगाने के लिए कितना बढ़िया टेम्परेचर होना चाहिए। तो जो टेम्परेचर है वो 10 से 15 डिग्री सेल्सियस के बीच में होना चाहिए। जब उसको हम लोग लगा रहे हों, जब फसल की कटाई हो रही हो रही हो, तो लगभग उस समय इक्कीस से 26 डिग्री के आसपास आपको ये टेम्परेचर देखने को मिलना चाहिए। रेनफॉल की बात करें तो 75 से लेकर 100 सेंटीमीटर तक का रिक्वायरमेंट है। सॉइल की बात करें तो यहाँ पर well drained fertile loamy soil की ज़रूरत यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। और टॉप वीट प्रोड्यूसिंग स्टेट्स के बारे में बात करें तो सबसे ज़्यादा कौन कौन से राज्यों में गेहूं का प्रोडक्शन होता है, तो इसमें उत्तर प्रदेश, पंजाब, मध्य प्रदेश, हरियाणा और राजस्थान आपको देखने को मिलेगा। India आज के टाइम पर सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है चाइना के बाद में। उसके बाद India के अंदर आपको देखने को मिलेगा, देखो सबसे ज़्यादा ये मेन फूड क्रॉप माना जाता है। उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे ये जो वीट कल्टीवेशन है, वीट कल्टीवेशन को सपोर्ट करने के लिए सरकार के बहुत सारे इनिशिएटिव्स हैं, जैसे कि macro management mode of agriculture हो गया, नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन हो गया, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना हो गया। तो ये सारे इनिशिएटिव्स सरकार ने चलाए हैं ताकि हम लोग अपने वीट के कल्टीवेशन को और ज़्यादा इंक्रीज़ कर दें। क्लियर हुआ? तो ये आपके पास सारी डिटेलिंग आ चुकी है। आर्टिकल को पढ़ो तो उसको सब तरफ से निचोड़ लो ताकि कोई सा भी क्वेश्चन बन जाए, कहीं पर ही बन जाए, इनफैक्ट चाहे छोटी सी भी न्यूज़ हो उसका हम प्रीलिम्स में साथ साथ मेंस में भी यूज़ कर पाएँ। तो जैसा कि मेंस की तैयारी साथ ही साथ चलती है तो मैं यहाँ पे आपको आर्टिकल्स की सारी डिटेलिंग कवर करवाता रहता हूँ। चलो नेक्स्ट आर्टिकल पर चलते हैं। तो उसके बाद आप देख पाओगे यहाँ पर कोविड नाइन्टीन को लेकर खबरें कवर की गई हैं। तो अगेन हमारे लिए कुछ भी यहाँ पर खास नहीं है। एक आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा, ये एक इंपॉर्टेंट है। इसके साथ मैं आपके साथ एक और छोटी सी न्यूज़ डिस्कस करूंगा जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो यहाँ पे आप लोग देख पाओगे बात की गई है जो हमारी नेवी है वो अपने इंडिजनाइजेशन एफर्ट्स को और ज़्यादा मजबूत करने वाली है। अब इसका मतलब क्या है, देखो आपको पता होगा रिसेंटली मैंने आपके साथ डिस्कशन किया था कि जो थर्ड इंडिजनाइजेशन लिस्ट है वो हमने यहाँ पर अप्रूव करी है। मतलब कि हम लोग अब फोकस ये कर रहे हैं कि जो दुनिया भर से हम लोग डिफेंस इक्विपमेंट्स को इंपोर्ट कर रहे थे, मतलब कि ये हथियारों को हम लोग ले रहे थे अलग अलग कंट्रीज से, अब उसको लेना बंद करेंगे, हम अपने कंट्री के अंदर खुद इसको बनाएंगे और खुद बनाने के बाद खुद यूज़ भी करेंगे, प्लस जो सरप्लस होगा उसको बेचकर वहाँ से पैसा कमाएंगे। ये हमारे पास गोल है और इसी को लेकर हम लोग फर्स्ट, सेकंड और थर्ड लिस्ट के ऊपर काम कर चुके हैं, जहाँ पे हमने डिस्कस किया कि हम लोग लगभग कई, मतलब एक बार सौ, एक बार सौ, एक बार सौ अलग अलग लिस्ट के अंदर इतने सारे आइटम्स डाल दिए गए ताकि हम लोग इतने सारे आइटम्स का जो इम्पोर्ट है उसको बैन कर सकें, और हमने बैन कर दिया है। अब हम लोग वो सामान परचेज नहीं करेंगे, खुद बनाएंगे अपने कंट्री के अंदर। ऐसे यहाँ पर नेवी ने ऑलरेडी कर रखा था। तो नेवी ने जो अपना इंडिजनाइजेशन एफर्ट था जो पहले ही लगा रखा था, नेवी ने बहुत पहले से काम स्टार्ट कर रखा है कि बहुत सारा जो इक्विपमेंट्स बाहर से परचेज किया जाता है नेवी के सेक्टर के अंदर, वो सब इन्होंने अपने कंट्री के अंदर, सॉरी अपने ही आप कह सकते हो खुद कंट्री के अंदर हम लोग बनाने के ऊपर कोशिश की है। और अभी इसी एफर्ट को और ज़्यादा इंक्रीज़ करने के बारे में इस पर्टिकुलर आर्टिकल में चर्चा की गई। अगर हम लोग बात करें नेवी की तो यहाँ पे आप देख पाओगे आ, मतलब दसियों साल पहले से नेवी का पूरी तरह से फोकस है इंडियनाइजेशन प्लान के ऊपर, जिसको हम लोग I N I P के नाम से जानते हैं। मतलब कि यहाँ पर इंडियन नेवी इंडिजनाइजेशन प्लान, यहाँ पे हमारा फोकस ये है कि बहुत सारे इक्विपमेंट्स और बहुत सारे सिस्टम्स जो कि हमारी नेवी यूज़ करती है, बहुत सारे वेपन्स या फिर एविएशन रिलेटेड आइटम्स, उसको हम लोग यहाँ पर किसी दूसरे कंट्री से परचेस करना बंद कर दें, अपने कंट्री के अंदर हम लोग उसको खुद प्रोड्यूस करें। क्लियर हुआ? फिर उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे क्या हुआ है और ये काम भी किया है। और इसमें यहाँ पर सरकार का पूरी तरह से आप देख पाओगे फोकस है कि हम लोग अपने डिफेंस इंपोर्ट को पूरी तरह से कट डाउन कर दें, मतलब कि जो हम लोग दूसरे देशों के ऊपर डिपेंडेंट हैं वहाँ से हम लोग सामान को परचेस करें, खासकर हथियार, वो यहाँ पर ख़त्म कर दें। और उसके साथ साथ क्या करें, अपने डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट करें, मतलब कि हम अपने कंट्री के अंदर इन सारे हथियारों को बनाएं, उसको एक बूस्टअप दिया जाए।
क्लियर हुआ? ये यहाँ पे आप देख पाओगे। साथ ही साथ यहाँ पर हम लोग बात करें अभी नेवी की, तो आज तक क्या हुआ है, आज की तारीख तक नेवी ने लगभग 3400 आइटम्स, 3400 आइटम्स को इंडिजनाइज किया है। मतलब जो हम लोग अलग-अलग देशों से ले रहे थे वो खुद यहाँ पे हम लोग बना रहे हैं। क्लियर हुआ? जिसमें से 2000 मशीनरी हैं और 1000 के आसपास आपको एविएशन स्पेयर्स देखने को मिल जाते हैं, प्लस 250 के आसपास वेपन स्पेयर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। ये सारी चीज़ें जो हम परचेज़ कर रहे थे वो सब हम लोग अपने कंट्री के अंदर बना रहे हैं। अब इसी को और ज़्यादा बढ़ावा दिया जाएगा। जितने भी अब हमारे फास्ट मूविंग एयरक्राफ्ट्स होते हैं, ठीक है, मतलब इसके अंदर कुछ स्पेयर्स पार्ट्स की आवश्यकता होती है, इन सबको पहले हम लोग खरीद रहे थे, अब इनको हम लोग खुद अपने देश के अंदर बनाएंगे। ये अब की बार फोकस किया जा रहा है। क्लियर हुआ? आई होप आप लोग यहाँ पर एक बात समझ गए होंगे, ठीक है। ये यहाँ पर बोला गया। साथ ही साथ हमारा फोकस एरिया देखो यह है ना कि नेवी के साथ साथ हमारी जो आर्मी है, हम लोग अपने पूरे के पूरे डिफेंस जो भी यहाँ पे हमारा इंपोर्ट हो रहा था उसको कट डाउन करते हैं। ये हमारा फोकस है। ये तो इन्फॉर्मेशन हमारी नेवी की हो गई, लेकिन अब जो इन्फॉर्मेशन कवर करने वाला हूँ वो मैं आपके साथ वो इन्फॉर्मेशन कवर कर रहा हूँ जो कि आज से 9 दिन पहले कवर करी थी, आपका रिविजन भी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसी से रिलेटेड है तो अगेन अब इससे रिलेटेड है तो कवर कर लेते हैं, क्या दिक्कत है, है ना, आपका रिविजन भी हो जाएगा। फिलहाल उस समय इतनी डिटेलिंग में कवर नहीं किया था जितनी डिटेलिंग में आज कवर करेंगे। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं थर्ड पॉजिटिव इंडिजनाइजेशन लिस्ट के बारे में। अभी रिसेंटली यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने ये रिलीज़ करी है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने ये तीसरी पॉजिटिव इंडिजनाइजेशन लिस्ट को रिलीज़ किया। अब इस लिस्ट के अंदर 101 नाम डाल रखे हैं और वो जो 101 नाम है वो बेसिकली अलग-अलग हथियारों के वेपन्स के आपको ये नाम सब देखने को मिलेंगे। अब क्वेश्चन ये है, हम करेंगे क्या 101 इन वेपन्स का? अब इन हथियारों को हम लोग जो दूसरे कंट्री से परचेस कर रहे थे वो वाले नाम डाले गए हैं। अब हम इनको परचेस नहीं करेंगे, इनके इंपोर्ट को हमने कर दिया है बैन। और ये यहाँ पर थर्ड लिस्ट है जैसे मैंने आपको बताया, बिल्कुल, तो ये अभी 9 दिन पहले की खबर है। तो थर्ड लिस्ट से पहले फर्स्ट और सेकंड भी आई होगी, हाँ ऐसा ही हुआ था। पहली लिस्ट भी हम लोग लेकर आए थे अगस्त 2020 में, जहाँ पे अगेन हमने 101 आइटम्स को बैन कर दिया था, इसको हम लोग इंपोर्ट नहीं करेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर सेकंड लिस्ट आई थी, ठीक है, सेकंड लिस्ट यहाँ पर आप लोग देख पाओगे 2021 के अंदर आई थी, वहाँ पर भी हम लोगों ने लगभग 108 आइटम्स को बैन कर दिया था। अब थर्ड लिस्ट देखने को मिली है। अब जो तीसरी लिस्ट है इसके अंदर हमने क्या-क्या बैन किया है, तो इसमें हमने, अ, जो लाइट वेट टैंक्स होते हैं, प्लस यहाँ पे माउंटेड आरटी गन सिस्टम हो गया, next generation offshore patrol vessels हो गया, तो इन सबको यहाँ पर हम लोगों ने अभी बैन कर दिया है, इनके इंपोर्ट्स को बैन कर दिया है। फिर उसके बाद हम फोकस कर रहे हैं कि हम लोग अपने कंट्री का खुद का जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है उसको प्रमोट कर सकें, क्योंकि इसकी इंपॉर्टेंस यही है कि हम लोग क्या करेंगे, अब इन वेपन्स को जब खरीदेंगे नहीं तो रिक्वायरमेंट तो अभी भी है, तो खरीदेंगे नहीं तो खुद अपने देश में बनाएंगे और अपना ही देश का जो भी यहाँ पर डिफेंस सेक्टर है उसको हम लोग ट्रांसफॉर्म करने वाले हैं। प्लस यहाँ पे फ़ायदा देखने को मिलेगा एक फिस्कल डेफिसिट का भी। होता क्या है, ऑब्वियस ही बात है, हम लोग जब किसी हथियार को परचेज करते हैं तो वहाँ पर पैसा दे रहे हैं, पेमेंट जा रही है, ठीक है, कंट्री से पैसा काफ़ी सारा जा भी रहा है। लेकिन अब क्या होगा, अब हम अपने कंट्री के अंदर खुद बनाएंगे, खुद यहाँ पे पैसा खर्चेंगे, इससे एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी होगा, प्लस यहाँ पर हमारे कंट्री खुद की नेशनलिटी वाली फीलिंग देखने को मिलने वाली है।
क्लियर हुआ। फिर उसके बाद यहाँ पर एक क्वेश्चन है इंडिजनाइजेशन ऑफ डिफेंस को लेकर कि आखिरकार क्या है ये। तो आपको सिंपल सा मतलब पता चल चुका है भाई, यहाँ पर इंडिजनाइजेशन ऑफ डिफेंस का मतलब यह है कि हम लोग जो भी डिफेंस इक्विपमेंट्स है जो कि बाहर से परचेज कर रहे थे उसको हम अपने कंट्री के अंदर खुद डेवलप करें, ऐसी हमारी कैपेबिलिटी हो जाए। क्लियर हुआ। इसमें एक सबसे बड़ा रोल होने वाला है डीआरडीओ का। डीआरडीओ, इसरो, ये सारी प्राइड ही आपको India की देखने को मिलती हैं। डीआरडीओ यानी कि डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो गया। इसमें फिर डी डी पी एस यू भी आपको देखने को मिलेगा, डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। ये सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं आज के टाइम पर भारत के इस वेपन सिस्टम को India के अंदर ही ग्रो करने के लिए, डिफेंस सेक्टर को भारत के अंदर ग्रो करने के लिए। जैसे कि यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ों की टेस्टिंग वगैरह करते हैं। क्लियर हुआ। अब यहाँ पर क्यों ज़रूरत है इसका, मतलब ऐसा क्यों कर रहे हैं हम, क्या आवश्यकता हो सकती है? क्योंकि आवश्यकता इसलिए है, हम लोग आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है दूसरे दूसरे देशों के ऊपर। इनफैक्ट हमारे पास डेटा ये बोलता है कि आने वाले पाँच सालों के अंदर हम लोग 130 बिलियन यूएस डॉलर्स यहाँ पर एक्सपेक्टेड है कि इतना यहाँ पर खर्चने वाले हैं डिफेंस सेक्टर के ऊपर। तो इसी वजह से इंपॉर्टेंट है कि हम अपने कंट्री के अंदर क्यों ना खर्चें ये सारा पैसा, है ना। ये इसके ऊपर फोकस किया गया। और एक टाइम पे आप देख पाओगे हम लोग काफ़ी डिपेंडेंट थे अलग अलग कंट्रीज़ पे, रशिया के ऊपर इनफैक्ट आज भी हम लोग देख पाएंगे काफ़ी सारे डिपेंडेंट आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो इसी वजह से हम लोग ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं अपने आप को। और ये ट्रांसफॉर्मेशन स्टार्ट कहाँ से होता है, मतलब कि हम लोग कैसे, हम, मतलब इतिहास स्टार्ट हुआ है हमारे डिफेंस सेक्टर का, हम लोग अपने कंट्री के अंदर हथियार को कब से बनाना शुरू कर चुके हैं वो मैं आपको बताता हूँ। देखो, ये नाइनटीन एटीज़ के बीच का आसपास का समय था। सरकार ने रिसर्च और डेवलपमेंट को काफ़ी हद तक बढ़ावा दिया और फिर उसके बाद यहाँ पर कुछ स्टेप्स उठाए। अब फिर उसके बाद क्या होता है, 1983 के अंदर यहाँ पे हम लोगों का डिफेंस इंडिजनाइजेशन शुरू होता है, क्योंकि 1983 से पहले हम लोग दूसरे कंट्री से ही परचेस करते थे हथियार, अपने कंट्री में बनाते नहीं थे। लेकिन 1983 के अंदर हम लोगों ने पहली बार इंडिजनाइजेशन को अपनाया, मतलब अपने कंट्री के अंदर हथियार को बनाया। सरकार ने यहाँ पर एक प्रोग्राम चलाया, integrated guided missile development programme, और इसी प्रोग्राम के अंदर में पांच मिसाइल सिस्टम्स को बनाया गया था। और वो पांच मिसाइल सिस्टम का नाम आप आराम से ध्यान रख सकते हो, पटना के नाम से ध्यान रखना। पी से पृथ्वी मिसाइल, ए से अग्नि मिसाइल, उसके बाद यहाँ पर टी से त्रिशूल हो गया, और एन से नाग मिसाइल और ए से आकाश मिसाइल। क्लियर हुआ। फिर उसके बाद ये जो एफर्ट्स हैं, जैसे हमने यहाँ पर इनका प्रोडक्शन किया वो एफर्ट्स बढ़ते हुए चले गए और फिर हम लोग यहाँ पर रुके नहीं, और आज के टाइम पर हम लोग यहाँ पर स्टार्ट कर चुके हैं दूसरे जो प्रोडक्ट्स हम लोग ले रहे थे उसको बैन करना। इनफैक्ट India रशिया ने मिलकर अभी एक अग्रीमेंट भी साइन कर रखा था जिसके बेसिस पर ब्रह्मोस मिसाइल को दोनों ने साथ मिलकर डेवलप किया है। क्लियर हुआ। ये यहाँ पर एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन हो गई। तो ये आर्टिकल कवर हुआ। उसके बाद आते हैं पेज नंबर 11 के ऊपर, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन। तो आप वर्ल्ड पेज पर आप देखोगे तो कोई भी यार खास आर्टिकल नहीं है यहाँ पर। जैसा यहाँ पे बात की है रशिया यूक्रेन के डिस्प्यूट के बारे में, रशिया ने यहाँ पर मिसाइल स्ट्राइक कर दी है कीवी के बाहर, ठीक है, तो वो इन्फॉर्मेशन है, ऐसी इन्फॉर्मेशन रेगुलर बेसिस पर कवर हो रही है। इधर इसराइल फिलिस्तीन के कॉन्फ्लिक्ट के बारे में चर्चा की गई है। अगेन यहाँ पर कोई खास बात नहीं है, कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन या फिर कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन हो जिसको हम लोग कहीं पर भी यूज़ कर सकें, तो ऐसा कोई भी यहाँ पर डेटा नहीं है, तो आप लोग इसको प्रॉपरली स्किप कर सकते हो। क्लियर हुआ।
तो ये हमारे पास इन्फॉर्मेशन कवर हो गई। बाकी यहाँ पर एक आर्टिकल और आपको देखने को मिलेगा, सॉरी हाँ एक आर्टिकल और है वो मैं आपके साथ कवर करूँगा। उससे पहले पेज नंबर 12 पर आएंगे बिजनेस सेक्शन पर। तो बिजनेस सेक्शन पर भी कोई भी खास चीज़ नहीं, आप लोग खुद देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो कभी-कभी ऐसा होता है यार, कुछ खास इंपॉर्टेंट आता नहीं है। फिर उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल ज़रूर है यहाँ पर, ये वाला, इसको भी एक बार देख लेते हैं ये क्या बोलता है। देखो, बिहार ने मांग करी है जो इनका साइक्लोपियन वॉल है उसको यूनेस्को का टैग मिलना चाहिए। तो बिहार सरकार ने एक फ्रेश प्रपोजल दिया है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को कि भाई जो 40 किलोमीटर की लंबी साइक्लोपियन वॉल देखने को मिलती है, जो ढाई हज़ार साल पुराना स्ट्रक्चर है राजगीर के अंदर, उसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर होना चाहिए। ये बनाया गया था 3 सेंचुरी बीसी से भी पहले। तो बेसिकली यहाँ पर इसको भी एक तरीके से आ, मतलब विश्व धरोहर के अंदर ऐड करो, ऐसा यहाँ पर आ, बिहार का कहना है। क्लियर हुआ? तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, ऐड अभी किया नहीं गया है, तो ये इन्फॉर्मेशन सिर्फ ऐसी अवेलेबल है, आप लोग ध्यान रख सकते हो इसके बारे में ज़रूर। बाकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट क्या होते हैं तो आपको यहाँ पर पता ही होगा, विश्व धरोहर यहाँ पर आप देख पाओगे। इसको क्या होता, मतलब जो भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट होते हैं इनको जो टैग वगैरह मिलता है वर्ल्ड हेरिटेज साइट का, वो यूनेस्को देता है, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. अभी जो साइट होती है बेसिकली यहाँ पर अब मतलब आउटस्टैंडिंग वैल्यू है इनकी, अपने आप में कोई हिस्टोरिकल वैल्यू है, काफ़ी ऐतिहासिक हैं, जिसको एक प्रोटेक्शन की आवश्यकता है, उसके बेसिस पर हम लोग यहाँ पर वर्ल्ड हेरिटेज साइट देखते हैं। आज के टाइम पर आपको जब ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के बारे में बातचीत की जाती है तो तीन प्रकार की साइट्स होती हैं। एक होता है कल्चरल साइट, दूसरी होती है नेचुरल साइट और तीसरा होता है मिक्स्ड साइट। अब कल्चरल हेरिटेज साइट्स की जब हम लोग बात करते हैं तो बेसिकली यहाँ पर ये कल्चर के बेसिस पर अब मतलब इंक्लूड होती है, सिंपल सी बात है। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे धोलावीरा हो गया। धोलावीरा एक हड़प्पन सिटी है जो कि एक कल्चरल हेरिटेज साइट है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आता है दूसरा नेचुरल, ठीक है। अब नेचुरल के अंदर एक एग्जाम्पल लेते हैं Great Himalayan National Park conservation area, ये एक नेचुरल हेरिटेज साइट है जो कि नेचुरली बना हुआ है। उसके बाद एक आता है मिक्स्ड हेरिटेज साइट। मिक्स्ड के अंदर यहाँ पर नेचुरल और कल्चरल दोनों का यहाँ पर कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है। एग्जाम्पल है कंचनजंगा नेशनल पार्क, ठीक है। तो ये ध्यान रख सकते हो। तो तीन प्रकार की साइट्स देखने को मिलती हैं। ये फैक्चुअल डेटा कवर हुआ। और फिर यहीं पर ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, हाँ एक छोटा सा क्वेश्चन आप लोगों से यहाँ पर बनता है डेफिनेटली, वो ये है, भारत के अंदर आज के टाइम पर टोटल कितनी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, ये आपको नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है। क्लियर हुआ? बाकी हम लोग चलते हैं अब अपने एडिटोरियल पर, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल को। लेकिन एडिटोरियल से पहले मैं आप लोगों को मेंस का क्वेश्चन दे देता हूं जो कि आपसे डेली बेसिस पर पूछा जा रहा है आजकल। तो एक सेकेंड, स्टार्टिंग में मैंने ही लगा रखा है, यहाँ पर पेज नंबर 1 पर ही लगा रखा है, इसको लोड ऑन दो, लोड हो चुका है। यहाँ पर हम ओपन करते हैं। देखो 16 अप्रैल का जो डेली मेंस क्वेश्चन है वो यह है, Discuss India's contribution towards net zero carbon emission and what more India can do to achieve its goal of net zero by 2070. I hope आप लोग समझ गए होंगे यहाँ पर क्या है। आपको पता होगा हमारा फोकस यहाँ पर यह है कि हम लोग पोल्यूशन को बिल्कुल कम से कम कर सकें। तो इंडिया का जो कंट्रीब्यूशन है नेट जीरो कार्बन एमिशन के अंदर वो क्या है, प्लस भारत को क्या-क्या करना चाहिए ताकि जो हमने अपना टारगेट सेट किया है 2070 तक हम लोग नेट ज़ीरो कार्बन की तरफ बढ़ जाएंगे, पोल्यूशन फ्री हो जाएंगे। तो भारत को क्या-क्या करना चाहिए अपने इस गोल को अचीव करने के लिए, ये आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू यहाँ पर लिख सकते हो। अब एक क्वेश्चन आप लोग पूछोगे, जैसे आप लोग कहते भी हो कि अगर क्वेश्चन देते हो तो यहाँ पर क्वेश्चन का थोड़ा सा अप्रोच बता दिया करो कि इनफैक्ट हम लोग कैसे इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें। तो चलो मैं आप लोगों को इसका थोड़ा सा अप्रोच बता देता हूँ कि कैसे आप लोग लिख सकते हो। सबसे पहली चीज़ आप लोग देखोगे यहाँ पर इसका अप्रोच रहेगा इस बेसिस पर कि इसका इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन से भी पहले यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊँ, आपको नेट ज़ीरो के बारे में पता होना चाहिए। आप स्टार्ट कर सकते हो इस पूरे आर्टिकल को बताकर कि ये नेट ज़ीरो कार्बन एमिशन क्या हो सकता है, क्या होता है। फिर उसके बाद भारत ने क्या प्लेज ली है कि हम लोग इसको कब तक अचीव करेंगे, कैसे अचीव करेंगे, वो मेंशन करो। फिर उसके बाद यहाँ पर डिस्कस करो कि हाँ India का क्या-क्या कंट्रीब्यूशन रहा है नेट ज़ीरो कार्बन एमिशन की तरफ। फिर लास्ट में यहाँ पे ऐड कर सकते हो कि यहाँ पर अपने मेजर्स बता सकते हो कि क्या-क्या भारत कर सकता है अपने गोल को अचीव करने के लिए नेट ज़ीरो एमिशन के लिए, ठीक है। इसके अंदर एक इंट्रोडक्शन का पैरा बन जाएगा, फिर पूरी बॉडी बन जाएगी जहाँ पे आप लिख सकते हो कि भारत का कंट्रीब्यूशन क्या-क्या रहा है, हम लोग क्या-क्या कंट्रीब्यूट कर चुके हैं, ठीक है। इसमें बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, जैसे हमने अपना ट्रांसपोर्ट सेक्टर को रिफॉर्म किया, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स को हम लोगों ने यहाँ पर इंक्रीज़ कराए, इसको सपोर्ट प्रोवाइड करवाए, ठीक है। बहुत सारी गवर्नमेंट स्कीम्स को यहाँ पर ऐड कर सकते हो। फिर लास्ट में अपना वे फॉरवर्ड लिख सकते हो कि हाँ भाई क्या-क्या और स्टेप्स उठाए जा सकते हैं, क्या-क्या और भी यहाँ पर हम लोग कदम उठा सकते हैं चीज़ों को इम्प्रूव करने के लिए और भारत अपने गोल को किस प्रकार से अचीव कर सकता है। क्लियर हुआ? तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर हो गई। बाकी यहाँ पर क्या था, बीच में एक और इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, उसको भी हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ये एक पिक्चर है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे जो पिक्चर है इसके अंदर बताया गया जो निहांग यूथ हैं, ठीक है, ये निहांग आपको सिख देखने को मिलेंगे। ये क्या कर रहे हैं, अपनी स्किल्स को डिस्प्ले कर रहे हैं। ये सारा यहाँ पे देखने को मिलेगा। बैसाखी मेला जब यहाँ पर कंक्लूड हो रहा था उसके बेसिस पर ये यहाँ पर पूरा का पूरा स्किल दिखाया गया है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आखिरकार ये निहांग के बारे में, तो निहांग को लेकर क्वेश्चन बन सकता है। पिछले साल भी चर्चा में था निहांग और उससे पहले भी चर्चा में था, तो मतलब पिछले एक साल के अंदर लगभग चार पाँच बार चर्चा में आ चुका है जब जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। तो अब निहांग्स के बारे में बात करते हैं, कौन है ये निहांग्स। तो इसको आर्टिकल को आप लोग G S paper one art and culture से रिलेट कर सकते हो। Nihang is an order of Sikh warrior. तो सिख वॉरियर के अंदर ही आपको यहाँ पर ये निहांग देखने को मिलते हैं। अगर हम लोग बात करें, इनको हम लोग पहचानते हैं ब्लू रोप्स की वजह से। यहाँ पर आप देख पाओगे इन्होंने ब्लू कलर का ये क्लॉथिंग पहन रखी है। उसके बाद यहाँ पर इन तलवार वगैरह यहाँ पर इनके पास होती है, वो चीज़ आप लोग देख पाओगे। डेकोरेटेड टर्बन होता है, काफ़ी सजा हुआ इनका जो पूरा ऊपर जो टर्बन पहना जाता है, पगड़ी पहनी जाती है, वो काफ़ी सजी हुई होती है। मैं आपको दिखाता हूँ एक सेकेंड। ये आप लोग देख पाओगे इस प्रकार से टर्बन है निहांग की। क्लियर हुआ? ये आप लोगों ने देख लिया। फिर उसके बाद हम लोग आगे कुछ और इन्फॉर्मेशन कवर करते हैं। अब एक क्वेश्चन आता है दिमाग में, ये निहांग मतलब होता क्या है? देखो निहांग मतलब बोला जाता है, होता है विदाउट फियर, जिनके अंदर डर ना हो, ठीक है। अब कोई डर नहीं है, प्योर है, केयर फ्री है, वो होता है यहाँ पर निहांग, ठीक है। आप देख पाओगे किस प्रकार से अपने स्किल्स को दिखा रहे हैं, बिल्कुल हकीकत यहाँ पर नाम से पता चल रहा है कि हाँ ऐसा हकीकत में देखने को मिलता है। अब उसके बाद ओरिजिन के बारे में अगर हम लोग बात करें, कुछ सोर्सेस यहाँ पर बताते हैं कि निहांग का इसका कैसे ओरिजिन होता है।
तो गुरु गोबिंद सिंह जी के यंगर सन फतेह सिंह, टाइम था 1699 से लेकर 1705 का, ठीक है, जो यहाँ पर पहली बार अपीयर होते हैं गुरु के प्रेजेंस ड्रेस के अंदर, ब्लू चोला ब्लू टर्बन के साथ यहाँ पर ये अपीयर होते हैं। तो इसके बेसिस पर जब अपने सन को देखते हैं गुरु गोबिंद सिंह जी, तो यहाँ पर देखते हैं कि यार काफ़ी मजेस्टिक सा यहाँ पर व्यू है और साथ ही साथ यहाँ पर गुरु ये रिमार्क देते हैं और यहाँ पर बोलते हैं कि बिल्कुल ये जो ड्रेस है ये निहांग्स की ड्रेस होनी चाहिए, ठीक है, रेकलेस सोल्जर्स ऑफ खालसा यहाँ पर होना चाहिए, ये निहांग की ड्रेस होनी चाहिए। अब अगर हम लोग सिख की हिस्ट्री के बारे में बात करें, मतलब कि निहांग का क्या एग्जैक्टली रोल रहा है सिख हिस्ट्री के अंदर, वो भी हम लोग डिस्कस करते हैं। जब बात करते हैं निहांग्स की, तो निहांग्स का एक मेजर रोल रहा लगभग आप कह सकते हो सिख पंथ को डिफेंड करने के लिए, क्योंकि आपको पता होगा जो पहला सिख रूल था 1710 से लेकर 15 तक, ये बेसिकली यहाँ पर गिर चुका था जब मुग़ल गवर्नर ने यहाँ पर काफ़ी सारे सिखों को यहाँ पर मारा था, ठीक है। तो मुग़ल गवर्नर ने यहाँ पर किलिंग करी सिख्स की, आप लोग देख पाओगे। साथ ही साथ यहाँ पर और भी चीज़ आप मेंशन देख पाओगे, जैसे कि अफ़गान, अब जो अफ़गान इन्वेडर था अहमद शाह दुर्रानी, ठीक है, इसने भी यहाँ पर एक तरीके से काफ़ी सारे एरियाज पर कब्जा किया, इन्वेड किया। अब हुआ था क्या है यहाँ पर निहांग जो है यहाँ पर आप कह सकते हो ये डिफेंड करते हैं सिख पंथ को। इस पूरे के पूरे फॉल के बाद में जो पहला सिख रूल गिर जाता है, पहले सिख रूल जब यहाँ पर पूरी तरह से फॉल हो जाता है, उसके बाद में ये सिख पंथ को काफ़ी हद तक डिफेंड करते हुए नजर आते हैं, सिख पंथ को, ठीक है। तो यहाँ पर आपको निहांग का रोल देखने को मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पर आप देख पाओगे निहांग जो हैं अपने आप को सिख चीफ के बिल्कुल भी अंडर नहीं मानते। बेसिकली यहाँ पर इनका कहना है कि हम लोग यहाँ पर एक इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस के अंदर बिलीव करते हैं, ठीक है। तो हम इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस के अंदर बिलीव करते हैं, ये यहाँ पर कहना है निहांग का। क्लियर हुआ? तो निहांग समझ में आ चुका है, पिक्चर मैंने आप लोगों को दिखाई दिया है। अब वापस चलते हैं हम लोग अपने एडिटोरियल पर, देख लेते हैं आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। तो जैसा आपको पता है आज है सैटरडे, तो सैटरडे में यहाँ पर एडिटोरियल आते हैं बहुत ज़्यादा कम, अगले पेज पर कोई एडिटोरियल आता नहीं है, ग्राउंड ज़ीरो है। तो अगेन हमारे पास इकलौता एडिटोरियल है ये, और जो कि बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है, इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बात की गई है ट्यूबरक्लोसिस के बारे में, प्लस यहाँ पर न्यूट्रिशन के बारे में। हम लोग एक अच्छे फूड न्यूट्रिशन से क्या कर सकते हैं, ट्यूबरक्लोसिस को टैकल कर सकते हैं। अब ये इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर टू हेल्थ से रिलेट कर पाओगे। अब ऑथर कौन है? ऑथर यहाँ पर केयर एंथनी। अब ये जो डॉक्टर डॉक्टर केयर एंथनी है, इनके बारे में इन्फॉर्मेशन दी गई है, यहाँ से पढ़ सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ पर डायरेक्टली हम एडिटोरियल को स्टार्ट करते हैं। बोला गया, देखो अगर हम लोग पिछले इतिहास में देखें, भूतकाल में देखें, तो बोला जाता है कि देखो जितने भी यहाँ पर बीमार होते हैं, मतलब there was a belief that every ill had a pill, कोई बीमार है तो उसके पास एक दवाई है, and the pill kill the germs, और वो दवाई क्या करती है, जर्म्स को मार देती है, जिस जर्म्स ने आपको बीमार किया है। तो यहाँ पर उन्होंने एक लाइन सा मेंशन कर दिया है, there was a belief that every pill had a pill and that pill kill the germ and that made you ill. मतलब जिस जर्म ने, जिस मतलब कीटाणु ने आपको बीमार किया, वो जो पिल है, जो दवाई है, वो उसको मार देती है। लेकिन यहाँ पे ये मेंशन करते हैं आप देख पाओगे एक बात आती है, देखो सिर्फ चीज़ें केवल दवाई के ऊपर डिपेंडेंट नहीं करती हैं, यहाँ पर चीज़ें डिपेंड करती हैं एक अच्छी नॉलेज को लेकर भी। अगर हम लोग बात करें ट्यूबरक्लोसिस की, टीबी एक ऐसी बीमारी है जिसकी वजह से काफ़ी सारे लोग आज के टाइम पर सफ़र कर रहे हैं दुनिया भर में, ठीक है। अब यहाँ पे बताया गया टीबी के लिए ये सारी दवाइयाँ हैं, ये सारी दवाइयाँ ली जा सकती हैं, लेकिन बोला यह जाता है कि टीबी को टैकल करने के लिए आपके पास एक प्रॉपर और एक अच्छा न्यूट्रिशन हो, एक अच्छा खाना खा रहे हो, पोषण भरपूर अगर खाना आपके बॉडी के अंदर जा रहा है तो इसकी वजह से भी यहाँ पर आप ट्यूबरक्लोसिस को टैकल कर पाओगे। ये यहाँ पर ऑथर का कहना है। तो ऐसा नहीं है दवाइयों के पीछे ही भागना है। अगर हम लोग बात करें इसके इतिहास की, तो यहाँ पर इनका एग्जैक्टली क्या कहना है, देखो इसी चक्कर में जो सैनिटोरिया होता है इसको सेटअप करते हैं माउंटेन वाले रीजन के अंदर, पहाड़ों में, जहाँ पे फ्रेश एयर, प्योर वाटर और एक अच्छा खाना होता है, तो इसके बेसिस पर यहाँ पर टीबी को ठीक कर लिया जाता है। देखो यहाँ पर पहले कोई भी ड्रग्स नहीं हुआ करता था टीबी का, जब तक स्ट्रेप्टोमाइसिन नहीं आया था। तो टीबी के लिए जो भी स्ट्रेप्टोमाइसिन है जब तक नहीं आया था, 1943 के अंदर स्ट्रेप्टोमाइसिन की डिस्कवरी हुई थी, उससे पहले कोई भी दवाइयाँ नहीं थी टीबी को ठीक करने के लिए, ये यहाँ पर मेंशन किया गया। तो होता क्या है यहाँ पर आप कह सकते हो कि लोगों की वेजेस यानी मजदूरी है वो इम्प्रूव की जाती है, प्लस यहाँ पर उनका लिविंग स्टैंडर्ड अच्छा होता है, प्लस यहाँ पर आप कह सकते हो कि अच्छी उनकी परचेजिंग पावर होती है, अच्छा खाना वो ख़रीद के खा सकते हैं। अगर ऐसी कंडीशन है तो टीबी अपने आप कम हो जाएगा। और हमने ऐसा देखा है जो टीबी का मॉर्टेलिटी रेट है, जो लोग की यहाँ पर जान चली जाती है टीबी की वजह से, वो अभी कम हो चुका है, ठीक है, ये यहाँ पे बताया गया। यहाँ पे कब कितना कम हो चुका है, तो एक समय पर एक लाख लोग के अंदर, मतलब एक लाख लोगों में से 300 लोग यहाँ पर आप कह, कह सकते हो उनकी जान चली जाती थी टीबी की वजह से, जो कि आज के टाइम पर यहाँ पे कम होकर सिर्फ और सिर्फ 60 लोगों तक बची हुई है। तो एक लाख लोगों में से आज के टाइम पर 60 लोगों की जान जाती है इंग्लैंड और वेल्स के अंदर। तो ये यहाँ पे मेंशन किया गया। तो मतलब टीबी के अंदर काफ़ी सारा इंप्रूवमेंट देखने को तो मिला है, लेकिन उसके पीछे का रीज़न है एक अच्छा खाना, खुली हवा और नेचर का यहाँ पर आनंद लिया गया, उसके बेसिस पर यहाँ पर टीबी ठीक हुआ है। उसके बाद ऑथर मेंशन करते हैं कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में अगर हम लोग देखें तो 1946 के अंदर जीबी लेटन ये रिपोर्ट करते हैं कि 92% रिडक्शन हुआ है इंसिडेंस ऑफ टीबी के अंदर, मतलब कि टीबी के अंदर उन बानवे परसेंट से गिरावट देखने को मिली है ब्रिटिश सोल्जर्स के अंदर। ब्रिटिश सोल्जर्स भी पहले टीबी से काफ़ी सफ़र कर रहे थे सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में, लेकिन सोल्जर्स के अंदर टीबी कम हुआ, ऐसा क्यों? तो यहाँ पे बोला गया इन सोल्जर्स को यहाँ पर एडिशनल रेड क्रॉस डाइट दे दी जा रही थी, ठीक है, थाउजेंड कैलोरीज यहाँ पर दी जा रही थी, थर्टी ग्राम्स ऑफ प्रोटीन दिया जा रहा था, ठीक है, और मतलब एक अच्छा खाना दिया जा रहा था, ऐसा यहाँ पे बताया गया। जबकि रशियन सोल्जर्स को प्रॉपर खाना नहीं मिल पा रहा था, लेकिन ब्रिटिशर सोल्जर्स को बहुत अच्छा खाना दिया जा रहा था। तो ये एक खुद का हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस है, ये ऐतिहासिक रूप से तय है कि भाई एक जो अच्छा न्यूट्रिशन है वो यहाँ पर सही कर सकता है टीबी को। लेकिन आज के टाइम पर क्या हो रहा है, एक अच्छे न्यूट्रिशन को इग्नोर कर दिया जाता है मॉडर्न थेरेपिस्ट के थ्रू, जो कि लगातार ट्राई करते हैं कि भाई स्ट्रेप्टोमाइसिन के इंजेक्शन दे दो, आइसोनियाजाइड दे दो, ठीक है, अलग-अलग यहाँ पर दवाइयाँ देने के बारे में लगे रहते हैं।
ये आप लोग देख पाओगे। और इससे क्या होता है, जब दवाइयों से ठीक नहीं हो रहा तो दवाइयों की डोज बढ़ा दी जाती है, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर ड्रग्स दी जाती है, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर दवाइयों को दिया जाता है, जिससे यहाँ पर क्या होता है, टीबी तो ठीक होता नहीं है, लेकिन ड्रग रेजिस्टेंस बॉडी के अंदर क्रिएट हो जाता है। यहाँ पर इस प्रकार से सिनेरियो बन जाता है, मतलब कि आप ऐसी सिचुएशन हो जाती है कि आप उसके बाद जब ड्रग्स लोगे तो वो ड्रग्स यानी कि जो दवाइयाँ लोगे वो दवाइयाँ और उल्टा ही नुकसान देंगी बॉडी को, और यहाँ पर जो बीमारी वो ठीक नहीं होने वाली। इस प्रकार से चीज़ें यहाँ पर क्रिएट हो जाती हैं। तो यहाँ पर बोला गया कि देखो आपको समझना होगा जो ये पेशेंट्स हैं ये कहीं ना कहीं इंप्रूव हो सकते हैं, खासकर अगर हम लोग इनके फूड के अंदर बदलाव करें, एक न्यूट्रिशियस फूड इनको प्रोवाइड करवाएं। जैसे इन्होंने एक एग्जांपल दिया, यहाँ पे ये बोलते हैं, ऑथर बोलते हैं, ऑथर यहाँ पर एक तरीके से बोलते हैं कि एक प्रोजेक्ट है जिसको मैं डिफेंड कर रहा था, वो प्रोजेक्ट ये था कि क्या करा जाए, न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट दी जाए, लोगों को एडिशनल राइस एक अलग से थोड़ा सा एक्स्ट्रा चावल दिया जाए, दाल दी जाए, कुकिंग ऑयल यहाँ पर दिया जाए टीबी के पेशेंट्स को। कहाँ पर, बस्तर रीजन के अंदर, छत्तीसगढ़ के अंदर जो बस्तर रीजन है वहाँ पर लोगों को ये खाना दिया जाए। इस चीज़ को लेकर ऑथर चर्चा कर रहे थे और ये सारा काम किया जा रहा था नेशनल रूरल हेल्थ मिशन के अंडर में 2009 से 10 के बीच में। तो ऑथर यहाँ पर इस चीज़ को सपोर्ट कर रहे थे, बट क्या हुआ, सेंट्रल टेक्निकल टीम ने इसको रिजेक्ट कर दिया, बोला कि इसके कोई प्रूवन बेनिफिट्स नहीं है, यहाँ पे प्रूफ दिखाओ कि हाँ ये बेनिफिट हो सकता है, तो उसने रिजेक्ट कर दिया। तो ये यहाँ पे ऑथर का कहना है। तो यहाँ पर प्रूवन बेनिफिट्स आप देख सकते हो कि ऐतिहासिक रूप से काफ़ी बार ऐसा देखा गया है कि लोगों की जब न्यूट्रिशन को इम्प्रूव किया गया तो वो टीबी को टैकल कर पाएँ। फिर उसके बाद ऑथर ये भी बोलते हैं जो न्यूट्रिशन है किसी भी इंडिविजुअल व्यक्ति का, वो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है उसके लिए। अगर वो न्यूट्रिशन पूरा हो जाता है उस बॉडी के अंदर में तो अगेन वो ट्यूबरक्लोसिस से आराम से लड़ सकता है, ऐसा खुद डॉक्टर जे बी मैकडॉगल का कहना है, ठीक है, जो डब्ल्यू एच ओ के डॉक्टर हैं। 1949 में इन्होंने ये स्टेटमेंट दिया था। उसके बाद डॉक्टर रिन जे डोबस आपको देखने को मिलेंगे, इन्होंने भी यहाँ पर एक जर्नल है अमेरिकन मेडिकल एसोसिएशन, इसके अंदर इन्फॉर्मेशन दी है कि भाई यहाँ पर सिर्फ ड्रग्स अकेला ठीक कर देंगे ऐसे यहाँ पर कुछ भी नहीं है। आप लोग क्या कर सकते हो, वैक्सीनेशन को सप्लीमेंट कर सकते हो यहाँ पर न्यूट्रिशन से, ठीक है। टीबी को यहाँ पर ठीक किया जा सकता है, लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा कि आपका न्यूट्रिशन लेवल थोड़ा सा सही हो जाए। यहाँ पे ये चीज़ें मेंशन करी गई। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे, फिर उसके बाद बताया एक फैक्ट। फैक्ट ये है कि आज के टाइम पर 90 परसेंट, नब्बे प्रतिशत जो इंडियंस आपको देखने को मिलते हैं वो कहीं ना कहीं आप कह सकते हो टीबी से सफ़र कर रहे हैं। और इनका अगर जो न्यूट्रिशनल स्टेटस है, यहाँ पे आप देख पाओगे इनका जो न्यूट्रिशनल स्टेटस हो गया ये अगर गुड है, ठीक है, तो फिर क्या होगा, यहाँ पर ये सही से आप कह सकते हो कि इस चीज़ से टैकल कर पाएंगे। अगर हम लोग बात करें जब जो ये इन्फेक्टेड पर्सन होता है, इसका मतलब इम्यूनिटी सिस्टम इतना ज़्यादा मजबूत नहीं होता, तो टीबी ऑब्वियस ही बात है इसको यहाँ पर अफेक्ट करेगा। और यहाँ पे क्या है, India के अंदर आपको देखने को मिलेगा टोटल आज के टाइम पर 2.8 मिलियन एक्टिव केसेस देखने को मिलते हैं टीबी के। और बोला गया ये बेसिकली यहाँ पर एक डिजीज़ है पुअर लोगों के लिए, ठीक है, गरीब लोगों के लिए यहाँ पर एक बीमारी देखने को मिल जाती है, क्योंकि जो पुअर हैं, पुअर लोग प्रॉपर ट्रीटमेंट ले नहीं पाते हैं, ठीक है। अब प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं ले पाते, प्रॉपर ट्रीटमेंट चलता नहीं है, क्योंकि अब ट्रीटमेंट ले पाते हैं तो लंबे समय तक उस ट्रीटमेंट को रेगुलर कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं।
ये खुद यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट ने बताया 2002 के अंदर में, ठीक है। और फिर उसका यहाँ पर ऑथर मेंशन करते हैं जो भी ये वर्क है, जो भी फाइंडिंग्स हैं एक टीम की, यहाँ पे इन्होंने एक फाइंडिंग करी एक हॉस्पिटल के अंदर में, जन स्वास्थ्य सहयोग हॉस्पिटल एट गनियारी बिलासपुर इन छत्तीसगढ़। तो यहाँ पे काफ़ी सारी फाइंडिंग्स करी गई और यहाँ पर पता लगाने की कोशिश करी है कि देखो क्या है न्यूट्रिशनल स्टेटस, कैसे यहाँ पर न्यूट्रिशन जो है किसी टीबी को रोक सकता है। तो इन्होंने यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें स्टडीज़ वगैरह करने के बाद में यहाँ पे मेंशन किया कि बिल्कुल ऐसा देखने को मिला है, पहले भी ऐसे दो सिनेरियो देखने को मिले हैं जहाँ पर वेमेन है, मैन है, वहाँ पर उनका मतलब उनका हालात ऐसे हैं कि वो अंडर न्यूट्रिशन है, मतलब न्यूट्रिशन वैल्यू उनकी बिल्कुल ख़त्म सी है, उनके बॉडी के अंदर कोई न्यूट्रिशन नहीं है। लेकिन आप देख पाओगे अगर हम लोग न्यूट्रिशन लेवल को बढ़ा दें तो चीज़ें इंप्रूव हो सकती हैं, ऐसा भी बताया गया। 2014 के अंदर खुद यहाँ पर एक रिसर्च की जाती है डॉक्टर अनुराग भार्गवा के थ्रू, जो कि प्रोफेसर हैं मेडिसिन के। इन्होंने यहाँ पर बताया कि जो अंडर न्यूट्रिशन है एडल्ट पॉपुलेशन के अंदर में, वो एक सबसे बड़ा कंसर्न है भारत की टीबी की प्रॉब्लम का। मतलब कि अंडर न्यूट्रिशन बार बार ऑथर ने स्पेसिफिकली इसी टर्म के ऊपर फोकस किया है कि भाई प्रॉपर न्यूट्रिशन ना होने की वजह से यहाँ पर ये टीबी की प्रॉब्लम आपको देखने को मिल जाती है। 2019 का जो ग्लोबल टीबी रिपोर्ट है, इसने खुद यहाँ पर ये सारी चीज़ें आइडेंटिफाई करी है और बताया है कि जो माल न्यूट्रिशन है, मतलब जो कुपोषण है, ये सबसे बड़ा रिस्क फैक्टर है टीबी के लिए। मतलब कुपोषण की वजह से यहाँ पर टीबी देखने को मिल रही है। बाकी जो कुछ कारण है वो स्मोकिंग और harmful use of alcohol, diabetes वगैरह आपको देखने को मिलेगा, लेकिन सबसे मेजर कारण आपको ये कुपोषण देखने को मिलेगा, माल न्यूट्रिशन। और इसी चीज़ को देखते हुए यहाँ पर क्या किया गया, बहुत सारे लोगों को एग्स यानी अंडे, मिल्क पाउडर, दाल और Bengal gram, ground nuts, cooking oil provide करवाने के बारे में चर्चा की गई। ये यहाँ पर स्टार्टिंग में प्रोवाइड करवाया गया, ये यहाँ पर बोला गया। और साथ साथ यहाँ पे बोला गया छत्तीसगढ़ ने भी एक स्टेप उठाया कि हम लोग ग्राउंड नट, मूंग दाल और सोया ऑयल, ये सारी चीज़ हम लोग सप्लाई करेंगे अप्रैल 2018 से अंडर द निक्षय पोषण योजना। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें स्टेट्स के थ्रू यानी छत्तीसगढ़ के थ्रू डिसाइड करी गई। फिर छत्तीसगढ़ ने डिसाइड किया कि हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, मतलब सभी स्टेट्स ने डिसाइड किया कि हम लोग यहाँ पर पाँच सौ रुपये तक महीना टीबी पेशेंट्स को देंगे ताकि वो अच्छा खाना खरीद कर सकें और एक अच्छा खाना कंज्यूम कर सकें। जबकि पैसा देना ज़्यादा बेटर रहेगा नहीं, इससे अच्छा यह है कि आप लोग यहाँ पर एक फूड प्रोवाइड करवाओ, फूड ही प्रोवाइड करवाओगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। उसके बाद फिर लास्ट में यहाँ पर ऑथर मेंशन करते हैं, डॉक्टर भार्गवा के अकॉर्डिंग बात करें तो जो अंडर न्यूट्रिशन है और जो टीबी है दोनों आपस में लिंक करते हैं। तो बेसिकली क्या किया जाएगा, अगर टीबी को ठीक करना है तो अपने अंडर न्यूट्रिशन के स्टेटस को ठीक करो, अपने यहाँ बॉडी के अंदर एक न्यूट्रिशियस भरपूर खाना डालो। अगर न्यूट्रिशियस भरपूर खाना आता है तो डेफिनेटली आप यहाँ पर टीबी को टैकल कर पाओगे, टीबी की बीमारी से लड़ पाओगे। तो ये था पर्टिकुलर एडिटोरियल। अब आपको टीबी के बारे में भी कुछ स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए, स्टैटिक इन्फॉर्मेशन जो कि डायरेक्टली आपसे एग्जामिनेशन में पूछी जा सकती है।
ट्यूबरक्लोसिस के बारे में बात करें तो जो ये टीबी है ये बेसिकली होती है एक बैक्टीरिया की वजह से, जिस बैक्टीरियम को हम लोग बोलते हैं माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है। तो उसका नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, जिसकी वजह से टीबी की बीमारी देखने को मिलती है। ये जो ट्यूबर बैक्टीरिया है ये बिलोंग करता है माइकोबैक्टीरिया की फैमिली से, जिसके अंदर यहाँ पर आप देख पाओगे 200 मेंबर्स देखने को मिलते हैं। बट यहाँ पर कुछ जो माइकोबैक्टीरिया है वो यहाँ पर आप कह सकते हो कि डिजीज़ प्रोवाइड करवाता है, जैसे कि टीबी जैसी प्रॉब्लम को क्रिएट करता है, टीबी के साथ साथ लेप्रोसी जैसी प्रॉब्लम को यहाँ पर ह्यूमंस के अंदर और एनिमल्स के अंदर क्रिएट कर देता है। तो मतलब माइकोबैक्टीरियम यहाँ पर बेसिकली एक बैक्टीरिया है जो कि यहाँ पर टीबी के लिए जिम्मेदार है। क्लियर हुआ। फिर उसके बाद यहाँ पे बताया गया ह्यूमंस के अंदर जो टीबी है वो ज़्यादातर अफेक्ट करता है उनके लंग्स को, ठीक है। फिर उसके साथ साथ यहाँ पर उनके ऑर्गन्स को भी, दूसरे ऑर्गन्स को भी अफेक्ट करता है। टीबी अपने आप में बहुत पुरानी बीमारी है, ऐसा नहीं है कोई नई बीमारी है। टीबी के बारे में यहाँ पर एग्जिस्टेंस इसका देखा गया था इजिप्ट के अंदर लगभग 300 बीसी के आसपास। तो मतलब टीबी बहुत ज़्यादा पुरानी बीमारी आपको देखने को मिल जाएगी। खास बात यह है कि टीबी ट्रीटेबल है, इसको ठीक किया जा सकता है और ये एक अच्छी बात भी है। ट्रांसमिशन के बारे में बात करें, टीबी स्प्रेड होता है बिल्कुल पर्सन टू पर्सन यहाँ पर फैल जाता है एयर के माध्यम से। मान लो यहाँ पर एक व्यक्ति है जो कि टीबी से सफ़र कर रहा है, उसने एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट के अंदर खांस दिया, स्नीज कर दिया, थूक दिया, छींक दिया, इस प्रकार की चीज़ें कर दी, तो वो जर्म्स एयर के अंदर फैल जाते हैं और कोई दूसरा व्यक्ति उस पर्टिकुलर एटमॉस्फेयर के कॉन्टैक्ट में आता है तो वो कहीं ना कहीं उस बीमारी से, टीबी से सफ़र कर सकता है। क्लियर हुआ। अब बात करें सिम्टम्स यानी लक्षण की, तो जो कॉमन सिस्टम सिम्टम्स आपको देखने को मिलते हैं इस टीबी के, वो आपको देखने को मिलेगा चेस्ट पेन हो गया, ठीक है, यानी सीने में दर्द हुआ, वीकनेस हुआ, वेट लॉस, फीवर और नाइट स्वेट, इस प्रकार से यहाँ पर आपको लक्षण देखने को मिल जाते हैं टीबी के। तो ये थी सारी इन्फॉर्मेशन। आई होप आप लोगों को सब कुछ यहाँ पे कवर हो चुका है। एडिटोरियल कवर कर लिया हमने, लाइन टू लाइन सारे आर्टिकल्स हमने कवर कर लिए हैं, सारी डिटेलिंग इन्फॉर्मेशन हम लोगों ने कवर कर ली है, मेंस क्वेश्चन देख लिया है। अब फटाफट प्रीलिम्स का क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं, क्योंकि मैंने आपको बोला था वीडियो के लास्ट में मैं आपके साथ इस क्वेश्चन का आंसर बताने वाला हूँ। तो which of the following party were established by doctor B R Ambedkar, तो इसका करेक्ट आंसर आपको देखने को मिल जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। ऑप्शन बी 2 एंड 3 है, मतलब कि आप कह सकते हो all India schedule caste federation और इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी। तो ये दो पार्टीज़ हैं जो कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर के थ्रू एस्टेब्लिश करी गई थी। तो ये था डेटा। आई होप आपको एक एक बात बहुत अच्छे से क्लियर हो चुकी है और आई होप आपको मज़ा भी आया होगा। और अपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट लाइक कर देना। इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।